नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम आपकी पाठ्यपुस्तक हमारे अतीत के अध्याय चार, जिसका नाम है आदिवासी दिक्कू और एक स्वर्ण युग की कल्पना, इस पाठ पर विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे। बच्चों, इतिहास में आपकी पाठ्यपुस्तक में हम ये पढ़ रहे हैं किस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई, पहले व्यापार करने और धीरे-धीरे यहाँ के नवाबों और राजाओं को उन्होंने या तो कूटनीति से हरा दिया या फिर प्रत्यक्ष युद्धों में हरा दिया और धीरे-धीरे पूरे भारतवर्ष में अपनी जड़ें फैलाने लगी। इतिहास का अध्ययन करते समय हम सिर्फ आंकड़ों को ही या तारीखों को ही याद नहीं रखते हैं, बल्कि हमने ये भी देखना होता है कि उन घटनाओं का आम व्यक्ति के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा। पिछले पाठ में हमने ये देखा कि ग्रामीण क्षेत्र में अपने साम्राज्य का प्रसार करने के लिए कंपनी ने किस तरह की नीतियां बनाई। आज हम ये देखेंगे कि उस वक्त जो आदिवासी थे उन, उनके जीवन पर औपनिवेशिक साम्राज्य का क्या प्रभाव पड़ा। तो बच्चों, जैसे ही पाठ की शुरुआत होती है, आप एक बिरसा नामक एक व्यक्ति के बारे में पढ़ेंगे, जो व्यक्ति झारखंड में छोटा नागपुर के जंगलों और गांवों में घूमता हुआ देखा जाता था और लोग ये मानते थे कि उनके पास चमत्कारी शक्तियां हैं। वो दिकुओं को बाहर खदेड़ना चाहते थे। दिक्कू यहाँ पे कहा जाता है बाहरी लोगों को, उनकी भाषा में दिक्कू का मतलब है बाहरी लोग, जो आपके पाठ का टाइटल भी है। तो ये किन लोगों से आज़ादी चाहते थे, किन लोगों को बाहर खदेड़ना चाहते थे, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो अभी तक आप समझ गए होंगे, अठारह सौ पचानवे ईस्वी की बात हो रही है, इसका मतलब उस समय अंग्रेजों का शासन यहाँ पे हो गया था। तो ये अंग्रेजों ने, उपनिवेशिक साम्राज्य ने इन लोगों के जीवन को भी प्रभावित किया होगा। तो इससे पहले कि हम आगे चलें, हम ये पढ़ेंगे इसी पाठ में कि आखिर आदिवासी क्या काम करते थे, आदिवासी कौन थे, कितने किस्म के आदिवासी थे। तो बच्चों, हम यहाँ पढ़ेंगे कि 19वीं सदी तक देश के विभिन्न भागों में आदिवासी तरह-तरह की गतिविधियों में सक्रिय थे। इनमें से कुछ झूम खेती करते थे। यहाँ पे आप समझिएगा झूम खेती क्या होती है, इसको हम घुमंतु खेती भी कहते हैं। और इसमें क्या करते हैं, अधिकांशतः जंगलों में छोटे-छोटे भूखंडों पर यह खेती की जाती है। पहले उस इलाके को, उस क्षेत्र को साफ किया जाता था, फिर वहां पे ये लोग खेती करते थे और कुछ समय पश्चात जब उस जमीन की उपजाऊ क्षमता थोड़ी कम पड़ जाती थी तो उस जगह को खाली छोड़ के अगले क्षेत्र में जाके जगह को साफ करके वहां पर ये लोग खेती करते थे। तो इस तरह की खेती को घुमंतु कहा गया। और ये मुख्यतः भारत में पूर्वोत्तर व मध्य भारत की पर्वतीय व जंगली पट्टियों में रहते थे। इन आदिवासी समुदायों की जिंदगी जंगलों में बेरोक टोक आवाजाही और फसल उगाने के लिए जमीन और जंगलों के इस्तेमाल पर आधारित थी। वे केवल इसी तरीके से घुमंतु खेती कर सकते थे। तो इस तरह की कुछ जनजातियां थीं जो झूम खेती करती थीं। कुछ ऐसी जनजातियां भी थीं जो शिकारी और संग्राहक थे, तो यहाँ पे आप पढ़ेंगे उड़ीसा के जंगलों में रहने वाले खोंड समुदाय इसी तरह का एक समुदाय था। ये क्या करते थे, जैसा कि नाम से पता है, शिकार करते थे टोलियाँ बनाकर जंगलों में, और जो भी उन्हें भोजन मिलता था उसे मिल बांट कर खा लेते थे। खाना पकाने के लिए वे साल और महुआ के बीजों के तेल का इस्तेमाल करते थे। ये वृक्ष होते हैं, और जड़ी बूटियाँ इकट्ठी करते थे, उन्हें स्थानीय बाजारों में जाकर बेच भी दिया करते थे। अपना जीवन यापन जंगलों से कर लिया करते थे, परंतु जो ज़रूरतें उनकी जंगलों से पूरी नहीं होती थी उसके लिए पैसा भी चाहिए, तो उसके लिए वो जड़ी बूटियों का व्यापार भी कर लेते थे। तो बच्चों, क्योंकि अपनी कुछ ज़रूरतों के लिए इन्हें पैसे की आवश्यकता होती थी, काम करने की आवश्यकता होती थी, तो कई बार ये व्यापारियों और महाजनों पर आश्रित होते थे और कई बार सूदखोर महाजन भी आदिवासियों को कर्जा तो देते थे, लेकिन उसका ब्याज बहुत ज़्यादा होता था। बाजार और वाणिज्य में आदिवासियों को कर्ज और गरीबी में धकेल दिया और ऐसा भी माना जाने लगा कि महाजनों और व्यापारियों को बाहरी शैतान और अपनी मुसीबतों की जड़ आदिवासी लोग मानते थे, क्योंकि इससे पहले जब वो जंगल के साथ जुड़े रहते थे तो उन्हें इस तरह की कोई समस्या नहीं आती थी, उनकी ज़रूरतें सीमित थी, जो उनके जंगल के संसाधनों से ही पूरी हो जाया करती थी। बच्चों, कुछ आदिवासी जनजातियां जानवर पालते थे, वो जानवर पालकर अपना जीवन यापन करते थे। हिमाचल में भी कुछ ऐसे समुदाय हैं जो आज भी जानवर पालते हैं, बकरियां पालते हैं, भेड़ें पालते हैं। आपने सही पहचाना, गद्दी समुदाय के लोग। तो अन्य इलाकों में भी पंजाब के पहाड़ों में रहने वाले वन गुज्जर, आंध्र प्रदेश में लवाड़िया आदि समुदाय गाय भैंस के झुंड पालते थे। कुल्लू के गद्दी समुदाय के लोग गडरिये थे और कश्मीर में बकरवाल होते थे, वो भी बकरियां पालते थे। तो इस तरह की जनजातियां भी उस समय समाज में थीं जो जानवर पालकर अपना जीवन यापन करती थी। बच्चों, यहीं पर कुछ ऐसी जनजातियां भी थीं जो एक जगह पर रुक कर रहते थे कबीले की तरह और खेतीबाड़ी करते थे। और उदाहरण के तौर पर बहुत सारे समुदायों में छोटा नागपुर के मुंडाओं की तरह जमीन पूरे कबीले की संपत्ति होती थी। ये जो मुंडा समुदाय जिसकी हमने पहले भी बिरसा, जो हमने इस पाठ के शुरू में पढ़ा, उनका पूरा नाम बिरसा मुंडा, मुंडा उनकी उस जनजाति का नाम है, आदिवासी जनजाति का नाम बिरसा उनका अपना नाम था। तो ये जो मुंडा समुदाय के लोग थे ये एक ही जगह पे रहते थे और पूरी जो इलाका होता था, पूरा क्षेत्र होता था, वो सबकी संपत्ति होती थी और वो मिल बांटकर काम करते थे।
बहुत सारे समुदायों में छोटा मुंडाओं की तरह जमीन पूरे कबीले की संपत्ति होती थी। कुल के सभी सदस्यों को उन मूल निवासियों का वंशज माना जाता था जिन्होंने सबसे पहले आकर जमीन को साफ किया था, लिहाजा जमीन पर सभी का हक एक जैसा होता था। परंतु इसमें भी कुछ लोग जो ज़्यादा बुद्धिमान हो जाते हैं या ज़्यादा ताकतवर हो जाते हैं वो मुखिया बन के बैठ जाते थे, बाकी उनके अनुयायी होते थे। पर फिर भी काफ़ी हद तक इन समुदायों में आपसी प्रेम और भाईचारा बना हुआ था। और क्योंकि उपनिवेशिक शासन हो गया था तो जो अंग्रेज अधिकारी थे वो इस तरह के जो कुछ अन्य जनजातियां थी, गोंड, संथाल जैसे एक जगह ठहर कर रहने वाले आदिवासी समूह, शिकारी, संग्राहक और घुमंतु खेती करने वालों के मुकाबले उन्हें वो ज्यादा सभ्य दिखाई देते थे। मतलब अंग्रेज ये मानते थे कि जो जन जनजातियां एक जगह पर कबीले की तरह रहती हैं, इसका मतलब वो ज्यादा सभ्य हैं। जो लोग घुमंतु हैं या शिकारी संग्राहक हैं वो उतने सभ्य नहीं हैं, उन्हें जंगलों में रहने वाले जंगली और बर्बर माना जाता था। अंग्रेजों को लगता था कि एक जगह बसना सभ्य होने के लिए जरूरी है। अब बच्चों, अब तक हमने समझा कि आदिवासी जनजातियां कितने प्रकार की थीं, क्या-क्या उनके जीवन यापन के साधन थे और वो भारत में कहां-कहां फैली हुई थी। अब हम ये जानेंगे कि अंग्रेजों के आने से आखिर फर्क क्या पड़ा। हमने देखा कुछ लोग अपनी जनजातियों में भी मुखिया हुआ करते थे। जब अंग्रेज आ गए तो उन्होंने वहां पर अपने कानून बनाने शुरू कर दिए। जो मुखिया पूरी तरह से अपने समुदाय में राजा हुआ करते थे, शासक हुआ करते थे, वो पूरी ताकत थी उनके पास। अब वो मात्र कंपनी के, अंग्रेजों के, उपनिवेशिक सरकार के एक मोहरा बन के रह गए थे। उनको वही काम करने पड़ते थे जो उनको कंपनी कहती थी। पहले उनकी अपनी पुलिस, अपना प्रबंधन, अपने नियम हुआ करते थे, अपनी पुलिस मतलब अपने कुछ उन्होंने सैनिक रखे होते थे, परंतु अब सब कुछ अंग्रेजों के अनुसार ही करना पड़ता था। तो हम यहाँ पे पढ़ेंगे, उन्हें कई कई बार गांवों पर जमीन का मालिकाना तो मिला, लेकिन उनकी शासकीय शक्तियां छिन गईं और उन्हें ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा बनाए गए नियमों को मानने के लिए बाध्य कर दिया। उन्हें अंग्रेजों को नजराना देना पड़ता था और अंग्रेजों के प्रतिनिधि की हैसियत से अपने समूह में अनुशासन रखना होता था। मतलब उनके पास वो पुरानी शक्तियां नहीं रहीं। अच्छा, ये तो हुआ जो लोग एक जगह पे रहते थे जहां पे मुखिया हुआ करते थे। जो घुमंतु काश्तकार थे उनके साथ क्या हुआ? ऐसे समूह जो घूमते थे उनसे अंग्रेजों को काफी परेशानी होती थी। वो भटकते रहते थे, एक जगह टिकते नहीं थे, तो अंग्रेज उनको इतना बढ़िया नहीं मानते थे। अंग्रेज चाहते थे कि वे लोग एक जगह टिकें, वहां पे खेती करें, तो अंग्रेज उन किसानों को नियंत्रित करना चाहते थे। उन्होंने क्या किया, फिर कुछ नियम कानून बना दिए, जमीन को मापकर प्रत्येक व्यक्ति का हिस्सा तय कर दिया। उन्होंने यह भी तय कर दिया कि किसे कितना लगान देना होगा। कुछ किसानों को भूस्वामी और कुछ को पट्टेदार घोषित कर दिया। पट्टेदार अपने भूमि स्वामियों का भाड़ा चुकाते थे और भूमि स्वामी सरकार को लगान देते थे। मतलब उन्होंने कुछ कैटेगरीज बना दी जिसमें भूमि स्वामी थे और पट्टेदार थे। तो अंग्रेजों ने एक कोशिश की, जो हमने पिछले पार्ट में भी पढ़ा, स्थायी बंदोबस्त लागू किया था।
और महालवारी व्यवस्था लागू की थी ताकि अंग्रेजों को कमाई का साधन मिले। तो यहाँ पे उन्होंने झूम काश्तकार, झूम हमने पहले पढ़ा, जो लोग घुमंतु खेती करते थे, एक जगह की कुछ समय वहाँ पे रहे फिर अगली जगह चले गए, उनको भी एक जगह बसाने की अंग्रेजों ने बहुत कोशिश की, परंतु ये संभव नहीं हो पाया, क्योंकि जहाँ पानी कम हो, मिट्टी सूखी हो, वहाँ हलों से खेती करना आसान नहीं होता। उन्होंने अनेक बार कोशिश की, परंतु फिर भी घुमंतु लोग अपने तरीके से ही अपना जीवन यापन करते रहे और अंत में फिर अंग्रेजों को भी उनको ढील देनी पड़ी। तो प्यारे बच्चों, आज हमने इतना पढ़ा, बाकी का पाठ अगली वीडियो में देखेंगे। तब तक कार्यपत्र को हल करिएगा, खूब मेहनत करिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।